Welcome to our channel the SR Academy. आज हम लोग देखने वाले हैं प्रीवियस ईयर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मॉडल सेटअप से है और ये मॉडल सेटअप जो है वो आपका टू है। ये आने वाले अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इसे मिस ना करें। इस वीडियो जो है, यह जो वीडियो है वो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण भी है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस वीडियो के बीच में ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो आप लोगों के लिए सरप्राइज़ होगा, तो वीडियो के बीच में इस बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले कुछ सवालों को देख लेते हैं। यहाँ पे पहला सवाल लिखा हुआ है, सिंधु सभ्यता के लोगों का दर्पण किसका बना हुआ था? यानी कि जो दर्पण होता था वो सिंधु सभ्यता के लोगों का, वो किस चीज़ से बना होता था? तांबे का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। टू में लिखा हुआ है, सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त तीन मुख वाले एक देवता, पुरुष देवता को योगी के मुद्रा में सिंहासन पर बैठे हुए दिखाया गया है, जिसकी पहचान पशुपति शिव के रूप में की गई है। देखिए, एक सवाल ये है, कभी-कभी सवाल वो कह देता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त तीन मुख वाला जो पुरुष देवता है उसे सिंहासन बैठे हुए दिखाया गया है, उसका नाम क्या है? तो वह ऑप्शन में बना रहता है पशुपति शिव, यानी कि यहाँ पे जो है शिव का रूप बनता है, बहुत सारे सवालों में से बना दिया जाता है। ठीक है, लेकिन इस वाले सवाल की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे पूछा गया है कि इसकी पहचान जो है वो किसने किया था? तो इसकी जो पहचान है वो जॉन मार्शल ने किया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। लिखा है, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन सा है? तो हड़प्पा सभ्यता का जो सबसे बड़ा नगर था वो मोहनजोदड़ो था, मोहनजोदाड़ो। ठीक है, लेकिन गूगल में अगर आप सर्च करोगे तो मोहनजोदाड़ो नहीं आएगा वो, क्योंकि वो बताएगा कि हड़प्पा सभ्यता जो भारत में मौजूद थी, क्योंकि भारत पाकिस्तान तो पहले तो सेम था, तो ये जो सभ्यता थी उस समय राखीगढ़, ठीक है, ये ऑप्शन में आता है जब भारत के बारे में बात की जाए तो। क्वेश्चन नंबर फोर में आते हैं। फोर में लिखा हुआ है, सिंधु सभ्यता में हल के प्रमाण किस स्थान से प्राप्त हुआ है? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका कालीबंगा। क्वेश्चन नंबर फाइव में आते हैं। लिखा है, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बीच की दूरी कितनी है? जो हड़प्पा साम्राज्य था यानी हड़प्पा सभ्यता और मोहनजोदड़ो के बीच की जो दूरी थी वह कितनी थी? तो इसका जो आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पाँच सौ तिरासी किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं।
सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी, यानी कि यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, लोथल, हड़प्पा, लोथल, कालीबंगा, लो, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और मोहनजोदड़ो, मोहनजोदाड़ो और रंगपुर। तो इसमें पूछा गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जुड़वा राजधानी किसे कहा जाता है? तो इसका जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी होगा, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो। क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। सेवन में लिखा है, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्रा के निर्माण में मुख्य रूप से किए जाते थे? तो यहाँ पे पूछने का मतलब है कि हड़प्पा काल में जो मुद्रा का निर्माण किया जाता था उसमें किस चीज़ का इस्तेमाल किया जाता था? तो इसका जो आंसर है वो आपका सेल खड़ी होगा, ठीक है। इसका जो आंसर होगा वो आपका सेल खड़ी होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं एट पर। लिखा है, हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन किस प्रकार का था? जो हड़प्पा सभ्यता था वो जो है लोकतांत्रिक सभ्यता थी, ठीक है। अगले सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? तो हड़प्पा सभ्यता जो है वो तीन क्षेत्रों से भरी हुई थी, यानी कि वो त्रिभुजाकार आकार में उसका बना हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस में आते हैं, लिखा है हड़प सॉरी हड़प्पा कालीन स्थानों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं की गई है? तो हड़प्पा सभ्यता की जो खुदाई हुई थी हड़प्पा सभ्यता में, वहाँ पे लोहे के खोज के बारे में अभी तक कोई अता पता नहीं है। तो ऑप्शन नंबर दस का क्या हो जाएगा? डी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में आते हैं, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने किया था? तो आज ये पहले भी सेट में कराया गया था कि मौर्य साम्राज्य की जो स्थापना है वो चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह में आते हैं, मेघदूतम के लेखक इनमें से कौन है? यानी जो मेघदूतम एक किताब है उनके लेखक जो है वो कौन है? यह जो किताब है वो किताब कालिदास के द्वारा लिखी गई है और यहाँ पे एक यश के बारे में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो जो मौर्य काल थी उसमें गुप्तचरों को जो है गुण पुरुष कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर चौदह में आते हैं, मौर्य वंश की स्थापना कब हुई थी? तो मौर्य वंश की जो स्थापना है वो 322 ईसा पूर्व में हुई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मेगस्थनीज की पुस्तक को किस नाम से जाना जाता है? <coughs> जो मेगस्थनीज थी उनकी जो पुस्तक है उनको कहा जाता था इंडिका, ठीक है, इंडिका के नाम से जाना जाता था। आराम से धीरे धीरे समझते हैं क्या है और क्या नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सोलह में आते हैं, कौशल की राजधानी कहाँ थी? कौशल की जो राजधानी थी वो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा श्रावस्ती। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सत्रह में आते हैं। सत्रह लिखा हुआ है, कलिंग का युद्ध कब हुआ था? जो कलिंग का युद्ध हुआ था वो आपका दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, और शायद ये जानकारी होना चाहिए कि जो कलिंग का युद्ध हुआ था ये कलिंग का राजा और अशोक के बीच हुआ था। ठीक है, और ये अशोक का अंतिम युद्ध था, इसके बाद उन्होंने धर्म परिवर्तन कर लिया था। क्वेश्चन नंबर अठारह में आते हैं, भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने वाला शासक कौन था? तो जो इसका आंसर होगा वो हिंद यूनानी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस पे आते हैं, मथुरा की राजधानी थी, यानी यहाँ जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से पूछा गया है कि बताइए मथुरा की जो राजधानी है वो इनमें से कौन थी। ऑप्शन देखते हैं, सूरसेन, मगध, कंबोज, मल। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सूरसेन। आप चाहे तो गूगल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस लिखा है, विमान मंदिर के किस भाग को कहा जाता है? जब देखिएगा इसमें कोई भी जो मंदिर होती है तो मंदिर का ये नीचे बेस हो गया जहाँ पे मूर्ति रखी जाती है, उसके माथे में जो एक गुंबज बनाया जाता है इस तरह का, इसका जो गुंबज का जो शिखर होता है उसे मंदिर का विमान कहा जाता है। ठीक है, तो इसमें से ये जो नीचे वाला पार्ट है इसे गर्भगृह कहा जाता है, गर्भगृह के ठीक ऊपर का हिस्सा कहा जाता है। यानी ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, गर्भगृह के ऊपर की आकृति। ठीक है, बीस का सी। इक्कीस नंबर पे आते हैं, बौद्ध दर्शन किसमें संकलित है? यानी कि बौद्ध जो दर्शन है वो किसमें संकलित है? तो इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है, सूत पिटक, विनय पिटक, धर्म पिटक और इनमें से सभी। इसका जो आंसर होगा वो है सूत पिटक। क्वेश्चन नंबर बाईस पे आते हैं, भगवान बुद्ध का जन्म किस देश में हुआ था? <clears throat> अधिकतर बच्चों का ये मेंटलिटी बना हुआ है कि भगवान बुद्ध का जो जन्म है वो भारत में हुआ था, लेकिन ये आंसर गलत है। भगवान बुद्ध का जो जन्म है वो नेपाल में हुआ था। नेपाल के एक छोटा सा राज्य है जिनका नाम है लुम्बिनी, उस जगह पे हुआ था। और इनका जो जन्म है लगभग पाँच सौ छियालीस ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? पाँच सौ छियालीस ईसा पूर्व में, ध्यान रहेगा। चलिए, यानी भगवान बुद्ध का जन्म नेपाल में, नेपाल के लुम्बिनी गांव में, देखिए यहाँ सेकंड क्वेश्चन में जो ट्वेंटी थ्री उसमें लिख दिया है, लुम्बिनी गांव में हुआ था।
और साथ ही साथ इसका जन्म है वो 546 ईसा पूर्व में हुआ था। चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेईस पे आते हैं, महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? जो महावीर है इनकी मृत्यु जो है वो कहाँ पे हुई थी? महावीर की मृत्यु जो बिहार में हुई थी। बिहार का एक छोटा सा क्षेत्र है, छोटा नहीं महत्वपूर्ण क्षेत्र है, जिसका नाम है पावापुरी। तो पावापुरी में इनका मृत्यु हुई थी और इनकी जो मृत्यु हुई थी उस समय इनका जो उम्र था वो 72 वर्ष था, यानी कि महावीर की मृत्यु के समय उनका उम्र जो है वो बहत्तर वर्ष के थे और इनकी जो मृत्यु है वो चार सौ अड़सठ सिक्सटी एट ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। ये दोनों सवालों को रिपीट करते हैं। भगवान बुद्ध का जन्म नेपाल में लुम्बिनी गांव में पाँच सौ छियालीस ईसा पूर्व में हुआ था, जबकि महावीर का जन्म सॉरी महावीर की मृत्यु बिहार के पावापुरी में हुआ था, जो कि चार सौ छियालीस ईसा पूर्व में। उस समय इनकी उम्र कितनी थी? बहत्तर वर्ष। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं चौबीस में। चौबीस में लिखा हुआ है त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण किस धर्म की महिमा है? तो ये जो है आपका जैन धर्म का है। आगे देखते हैं, महावीर स्वामी का जन्म कब हुआ था? तो महावीर स्वामी का जो जन्म है वो आपका पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, पाँच सौ चालीस। देखिए महावीर का मृत्यु पावापुरी में, जन्म पाँच सौ चालीस। अगर बात की जाए इनकी अभी मृत्यु के बारे में क्या बताएं, चार सौ अड़सठ में मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर आते हैं छब्बीस, लिखा है महात्मा बुद्ध के प्रिय शिष्य का क्या नाम था? तो महात्मा जो बुद्ध हैं उनके जो सबसे पसंदीदा जो शिष्य थे वो है आनंद। ठीक है, और इनके जो पहले शिष्य थे वो यह व्यक्ति थे जिनका नाम था जामिल। ये पहले शिष्य थे, ये जो व्यक्ति हैं ये पहले शिष्य थे। ठीक है, ये पहले शिष्य थे, लेकिन आनंद जो है उनके सबसे प्रिय शिष्यों में से थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में लिखा है जैन परंपरा के अनुसार प्रथम तीर्थकर कौन था? जैन धर्म में कुल मिलाकर चौबीस तीर्थकर हुए हैं। जैन धर्म में कुल मिलाकर कितने तीर्थकर हुए हैं? चौबीस तीर्थकर हुए हैं। ठीक है, और इसमें पूछा गया है कि बताइए कि पहले तीर्थकर कौन थे? तो इसमें से कुछ कुछ चीज़ें विशेष ध्यान रखा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट, पहले तीर्थकर कौन थे, दूसरा सबसे अंतिम तीर्थकर कौन थे, और तीसरा पूछा जाता है कि इनके चौबीसवें तीर्थकर कौन थे। ठीक है, अब जरा सुनिएगा।
ये जो ऋषभ देव है वो पहले तीर्थकर थे, ठीक है। ऋषभ देव जो है सबसे पहले तीर्थकर थे। वर्धमान जो है वो चौबीसवें वाले तीर्थकर थे, यानी जो चौबीस नंबर में थे वो चौबीसवें तीर्थकर थे। और वो जो पार्श्वनाथ थे वो तेईसवें तीर्थकर थे। कितना? तेईसवें तीर्थकर। और ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इम्पोर्टेंट क्यों है वो बताते हैं। लाइन आ जाएगी, देखिए फिर से जरा सुनिएगा। सबसे पहले तीर्थकर ऋषभदेव, सबसे अंतिम चौबीसवें वर्धमान वर्धमान, और ये तेईसवें तीर्थकर थे। और पार्श्वनाथ को तीर्थकर जो थे चौबीस तेईसवें तीर्थकर, उन्हें हमारे झारखंड में इन्हें मोक्ष की प्राप्ति हुई थी, जिसे आज हम लोग पारसनाथ पहाड़ी के नाम से जानते हैं। तो इनको मोक्ष की प्राप्ति यहीं पे हुई थी, ठीक है। यानी इस क्वेश्चन को पूछा जाए तो इसका आंसर जो है फर्स्ट वाला हो जाएगा, लेकिन ध्यान रहे वर्धमान अंतिम और पार्श्वनाथ हमारे झारखंड में को इनको मोक्ष की प्राप्ति हुई थी। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस पे आते हैं। अट्ठाईस में लिखा हुआ है जैन धर्म के अंतिम एवं चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? देखिए अभी बताए थे कौन से हैं, वर्धमान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उनतीस पे आते हैं। आईना अकबरी के लेखक कौन थे? तो जो आईने अकबरी के लेखक थे उन्हें कहा जाता है अबुल फजल, ठीक है। आईने अकबरी के प्रसिद्ध सॉरी आइन और दस सॉरी सॉरी आईना दहसाला पद्धति के प्रतिपादक कौन थे? तो इसका जो आंसर है वो है राजा टोडरमल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इकतीस पे आते हैं। अकबर कालीन साम्राज्य के बारह प्रांतों की विस्तृत सूचनाएं आईने अकबरी के किस भाग में लिखी हुई या संकलित है? तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा मुल्क अजबती, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस बताते हैं, और वीडियो के शुरुआत में जो बताए थे आप लोगों के लिए सरप्राइज के लिए, फिर उसे बताते हैं। लिखा है, अकबर ने फतेहपुर सिकरी में इबादत खाना का निर्माण कब करवाया था? तो इसका जो आंसर है वो पंद्रह सौ पचहत्तर में करवाया गया था। चलिए अब आप लोग को बताते हैं कि वीडियो के शुरुआत में मैंने जो सरप्राइज बताया था वो क्या है। पहली बात, हमारे इस SR Academy के पूरे ग्रुप ने यह डिसाइड किया है कि मॉडल सेटअप तो ठीक है, अगर आप लोग का उस तरह से कमेंट रहता है तो हम उस बारे में काम करेंगे, और नहीं तो हम लोग हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, जैसे इससे लास्ट टाइम का जो वीडियो था उसमें ही बताए थे, हम लोगों का ये डिसाइड है जिसमें हम लोग को वर्क करना स्टार्ट हो चुका है। इसमें हम लोगों ने यह डिसाइड किया है कि हर एक चैप्टर से, हर चैप्टर बाय चैप्टर या सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट, उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकालेंगे। वह जो क्वेश्चन होगा वो एकेडमिक लेवल का भी रहेगा, यानी टेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों के लिए भी काम आएगा, बहुत ज़्यादा काम आएगा। साथ ही साथ बिहार, झारखंड और दूसरे राज्यों के लिए भी वो काम आएगा, और उन बच्चों के लिए और भी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा जो कंपटीशन की तैयारी में लगे हुए हैं, जैसे एसएससी, railway, ये जितने की तैयारी में लगे हुए हैं उन सभी के लिए भी वो सारा क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट बने रह, बना हुआ रहेगा। इसमें कुछ पैटर्न है, जैसे कि हम लोग स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री से, तो सबसे पहले अगर हम लोग हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे तो हिस्ट्री का कुछ सीरीज़ स्टार्ट करेंगे, जिसे नाम दिया गया है सीरीज़ वन। सीरीज़ वन में इसका फर्स्ट वीडियो आएगा, फर्स्ट टू वीडियो आएगा, थ्री वीडियो आएगा, फोर वीडियो आएगा, मैंने इस तरह से बढ़ता हुआ चलेगा। तो इस तरह से पहले हिस्ट्री का सेटअप कंप्लीट करवाएंगे। याद रहे यह केवल एकेडमिक के लिए नहीं है, एकेडमिक के लिए इम्पोर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और अधिकतर उन बच्चों के लिए जो बिहार और झारखंड में कंपटीशन का तैयारी या एकेडमिक लेवल के, उन सभी बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो इसमें बने रहिएगा और इसके पूरे विशेष जानकारी जो है आप लोगों को इसके नेक्स्ट वीडियो जो बनेगा जिसमें हम लोग वर्क किए हैं सबसे पहले हिस्ट्री का, तो हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो तीन बेसिस पर लिया गया है। पहला, हम लोग जो क्वेश्चन सेट किए हैं वो तीन बेसिस पर है। पहला ये है कि गवर्नमेंट की तरफ से जो अभी क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड किया गया है एकेडमिक बेसिस पर बिहार और झारखंड दोनों के लिए, अभी जो बेसिस दिया गया है क्वेश्चन बैंक, वहाँ से क्वेश्चन पिक है, वहाँ से चुना हुआ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेकंड, प्रीवियस टेन ईयर का, पिछले दस सालों में पूछे गए जितने भी सवाल हैं उन सभी सवालों को भी लिया गया है। और तीसरा, जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं तो कुछ प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवालों को कॉम्बिनेशन को भी इसमें तय किया गया है। अप्रॉक्स पाँच सालों का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है उन चीज़ों को लेकर हम लोग ये सेटअप में काम कर रहे हैं। हमारी जो ग्रुप है, SR Academy की जो ग्रुप है, वह सभी इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। आप लोगों का बस एक ही काम है, वीडियो अपलोड होने पर बस एक बार विजिट कर लेना है। हम उम्मीद करते हैं कि जो बताया जाएगा, जो समझाया जाएगा, वो बेटर समझ में आएगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। कुछ दिनों के बाद एक व्हाट्सएप का ग्रुप का एक लिंक रहेगा, जिससे आप सीधा ये जो समझाया जाता है इसका जो आंसर शीट है वो उस ग्रुप में भेज दी जाएगी। और जो भी इम्पोर्टेंट सूचनाएँ अगर गवर्नमेंट की तरफ से आती है हर एक चीज़ों को लेकर, तो हमें प्रोवाइड कर देंगे। एक और विशेष चीज़, फर्स्ट डे का जो वीडियो बनेगा, फर्स्ट नहीं, हर एक दिन का जो वीडियो बनेगा उसमें अप्रॉक्सीमेटली 40 क्वेश्चन रहेगा। ये 40 क्वेश्चन का सेटअप रहेगा जिसे हम बताएंगे आपको वीडियो में, और 10 क्वेश्चन जो है आपको एमसीक्यू टाइप का टेस्ट लिया जाएगा, जो इस वीडियो के लिंक में ही एक गूगल का लिंक रहेगा, जिसमें आपको टैप करने से एक फॉर्म खुलेगा, जिसमें आप जाकर अपना 10 क्वेश्चन का टेस्ट दे सकते हैं। और देने के बाद वहाँ पे आप लोग का जितना भी नंबर आएगा उसका स्क्रीनशॉट जो है कमेंट कीजिएगा, ताकि हमें भी तो पता चले कि कौन-कौन से बच्चा कितना नंबर लाया है और कितना समझाया गया समझ में आया हुआ है। तो कल से पढ़ने में बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ये एकेडमी के लिए और भी इम्पोर्टेंट है। एकेडमी के लिए और भी अलग से काम चल रही है, हम लोग जो कर रहे हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए भी, क्योंकि एग्जाम में जो है पैटर्न बदला हुआ है। अगले क्लास का जो वीडियो आएगा वो एकेडमिक के लिए, जो एकेडमी टेंथ वाले बच्चे जो हैं उनका exam pattern भी समझा दिया जाएगा कि किस तरह का exam pattern है, फिर उसके हिसाब से सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों पर फोकस किया जाएगा। चलिए ये हम लोग देख लेते हैं। ये सारी बातें आप लोग के लिए सरप्राइज, ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा और हमारे ग्रुप के साथ बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर 33 पे आते हैं। 33 में लिखा हुआ है <clears throat> बाबर द्वारा रचित पुस्तक, बाबर द्वारा रचित तुजुक अ बाबरी माने बाबरी नामा किस भाषा में लिखा गया? तो इसका जो आंसर है वो तुर्की भाषा में लिखा हुआ है, क्योंकि वो लोग तुर्की से आए हुए थे तो तुर्की के लैंग्वेज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर 34 यानी 34 में आते हैं, बादशाहनामा के रचयिता कौन थे? देखिए चार ऑप्शन दिया हुआ है, बादशाहनामा के रचयिता जो है वो कौन थे? तो इसका जो आंसर हो जाएगा Abdul Hamid Lohari, sorry Lahori. Question number 35 पे आते हैं, अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में किस स्थान पर हुआ था? यानी जो अकबर का जन्म था वो किस स्थान पर हुआ था? इसका आंसर हो जाएगा अमरकोट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आते हैं 36 पे लिखा है अकबर का वित्त मंत्री कौन था? जो अकबर है उसका वित्त मंत्री जो है वो टोडरमल था, अभी भी इससे पहले बताए थे। क्वेश्चन नंबर 37 पे आते हैं, कृष्णदेव राय किस वंश से रिलेट करते थे? यानी कि कृष्णदेव राय जो है वो किस वंश से थे? वो तुलु वंश से थे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर आते हैं, विजयनगर साम्राज्य का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? जो विजयनगर साम्राज्य थे उनका सबसे प्रसिद्ध और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो शासक था वो कृष्णदेव राय थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे आते हैं, बहमनी साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? जो बहमनी साम्राज्य की स्थापना है वो ऑप्शन नंबर सी यानी तेरह सौ सैंतालीस में हुआ था। लास्ट सवाल है, यूनेस्को ने हम्पी को विश्व पुरातात्विक स्थल कब घोषित कर दिया था? इसका जो आंसर है आपका ऑप्शन नंबर वन, नाइनटीन एटी सिक्स। चलिए, तो आप लोग को ये सारा चीज़ें क्लियर हो गया होगा। कुछ कुछ विशेष चीज़ें जैसे कि अभी बताया गया है, क्या क्या बताया गया, हमारे इस पूरे ग्रुप ने कुछ कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें ध्यान में रखी है ताकि एकेडमी लेवल के बच्चों के सबसे अच्छा नॉलेज दिया जा सके और सारी चीज़ें तैयारी हो सके। यह जो तैयारी है उन बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा है जो घर से तैयारी करते हैं, जो पढ़ाई लिखाई जो है घर से करते हैं, ठीक है, उन बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। थैंक यू. कल मिलते हैं नए वीडियो के साथ और उसमें सारी चीज़ें बताया जाएगा कि एकेडमी लेवल का किस तरह का पैटर्न बदला गया है बिहार और झारखंड दोनों के लिए और अदर बोर्डेड के लिए भी, और साथ ही साथ जो कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण सवाल होगा। तो आप लोग कुछ टाइम निकाल कर वीडियो के साथ बने रहिएगा। Thank you.